दोजर चौबिस लोगसबा चुनाओ की तैयारी जोरो पर है। एक तरफ सत्ता पक्ष हर दिन एक नई परियोजना का उत्खाटन कर रहा है तो दूसरी तरफ विपक्ष मोधी सरकार पर निशान असाधे हैं। इस समय आपको बता दें कि राहुल गांधी की भारत जोडो न्य यात्रा उत्तर प्रदेश पहुँच गई है। जहां राहुल गांधी ने कॉंग्रिस पार्टी का मोर्चा सम्हाला हुआ है। कभी पुलिस भरती परिक्षा, ओवे से आरक्षन तो कभी वेरोजगारी पर राहुल गांधी के बयान सामने आते हैं। दोहजार चौबिस लोकसभा चुनाओं को ध्यान में रखते हुए सभी पॉलिटिकल पार्टियां उत्तर प्रदेश में अपना सिक्का जमानी में लगी हुई है। युवा शराब पीकर सड़क पर लेटे वे हैं और बाजा चल रहा है। शराब पीकर युवा बनारस की सड़क पर नाच रहे हैं। परिवारवाद प्रस्टाचार और तुस्टी करिंड की राजनीती के कारण दशकों से विकास से पीछे रहा। इस दौरान पीयम मोदी ने राहुल गांधी के वारनासी के युवाओं के शराब पीने वाले बयान को लेकर पलटबार्वी किया। कॉंग्रेस के साही परिवार के उराज का कहना है वो कह रहे हैं। और काची की धरती पढ़ा के कह रहे हैं। काची के नवजवान नशेडी हैं। यह कैसी भाता है भाई। मोदी को गाली देते देते हों तो इन्होंने दो दसक बिता लिये। जिनके अपने होश ठिकाने नहीं है। वो यूपी के मेरे काची के बच्चों को नशेडी कह रहे हैं। उन्होंने यहां राहूल गांधी के बारनासी की सडकों पर नशे में लोगों वाले बयान पर भी पलटवार किया। प्रधानमंत्री नैंद्र मोधी ने कहा कि जिनके अपने होश ठिकाने नहीं हैं वो यूपी की यवाओं को नशेडी कह रहे हैं। एक तरफ जहां यूपी में कॉंग्रेस बीजेपी पर निशाना साथ रही है तो वहीं दिल्डी के सीम अर्विन केजरिवाल ने लोगसभा चुनाओ दो हजार उन्तिस के लिए नई घोशना कर दी है। बीते दिनों विश्वास प्रस्ताव पर विधान सभा को संभोधत करते हुए आप से यूजग इजरिवाल ने कहा कि अगर केंदर में बीजेपी पार्टी इस साल की लोगसभा चुनाओ में नहीं हारती तो आम आदमी पार्टी अगले लोगसभा चुनाओ में भारत को बी गोशनाए कर रही है अब देखना होगा कि आने वाले समय में जनता किसको चुलती है ब्योर रपोर्ट वन मिनिट न्यूज